छत्तीसगढ़ में मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष किरण सिंह देव भी सदस्यता अभियान के कार्यक्रमों में भाग ले रहे हैं। तो इसी बीच पीसीसी चीफ दीपक बैज के एक बयान ने सदस्यता पर सियासत को भी गरमा दिया है। तो आखिर क्या बोल गए बैज और इस पर क्यों सियासत गरमा रही है, इस खास रिपोर्ट में आपको दिखाते हैं।
छत्तीसगढ़ में बीजेपी ने 50 लाख सदस्य बनाने का लक्ष्य रखा है, जिसके लिए बूथ स्तर तक सदस्यता अभियान चलाया जा रहा है। मुख्यमंत्री और मंत्री भी सदस्यता अभियान को लेकर जिलों तक पहुंच रहे हैं। इसी बीच बीजेपी के सदस्यता अभियान को लेकर पीसीसी चीफ दीपक बैज के बयान ने सियासी बवाल मचा दिया। बैज ने दावा किया है कि बीजेपी के मिस कॉल वाले सदस्यता अभियान में अपराधी सदस्यता ले रहे हैं, इसीलिए बीजेपी के नेता अपराधियों को बचाने में जुटे रहते हैं।
देखिए, सदस्यता अभियान तो बीजेपी तो सिर्फ निकाय चुनावी नहीं, पूरे देश की लोकसभा के रिजल्ट आने के बाद भारतीय जनता पार्टी वैसी डरी हुई है। सदस्यता अभियान भारतीय जनता पार्टी का पूरी तरह से ढकोसला है। उस समय सदस्यता अभियान में आधे से ज़्यादा तो अपराधी तत्व के लोग सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी, मैंने कहा भारतीय जनता पार्टी अपराधियों को बचाने का काम कर रहा है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी में सदस्यता अभियान सबसे ज़्यादा अपराधी लोग ही सदस्य बन रहे हैं।
छह साल बाद बीजेपी फिर से सदस्य बना रही है। हर वर्ग के लोगों को पार्टी में जोड़ने की कोशिश की जा रही है। इन सब के बीच बैज के बयान पर सियासत से राजनीतिक भूचाल मचा है। इधर कैबिनेट मंत्री श्याम बिहारी जायसवाल ने दीपक बैज को अपराधियों के नाम सार्वजनिक करने की चुनौती दी है।
क्योंकि अगर कोई अपराधी है तो उसको उनको बाई नेम बताना चाहिए। जब कोई व्यक्ति कांग्रेस में हो तो वो शरीफ है, कांग्रेस से बाहर आ गया तो अपराधी है। पाँच साल में किस प्रकार के आपराधिक तत्वों का बोलबाला था, ये छत्तीसगढ़ की जनता जानती है। दीपक बैज जी को बताने की जरूरत नहीं है कि किस प्रकार के लोग भारतीय जनता पार्टी में जुड़ रहे हैं।
बीजेपी सदस्यता अभियान से लगातार बड़ी संख्या में लोग जुड़ रहे हैं। इसी बीच लगातार सदस्यता अभियान की समीक्षा भी हो रही है। अब दीपक बैज के बयान के बाद सदस्यता को लेकर बीजेपी और सजग है। निकाय चुनाव के मुहाने पर खड़े छत्तीसगढ़ में अभियान का कितना फायदा बीजेपी को मिलेगा, फाइनल आंकड़े तय करेंगे। गौरव शुक्ला, बंसल न्यूज, रायपुर।